नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल पर। दोस्तों, आज मैं आपको पेट में गैस बनना, एसिडिटी, अपच, इन सभी समस्याओं से राहत पाने के लिए एक बहुत ही बेहतरीन पाचक चूर्ण के बारे में बताने वाली हूँ। आजकल का खान पान ही ऐसा हो गया है कि पेट में गैस बनना, एसिडिटी जैसी परेशानियाँ आम हो गई हैं। ज़्यादा खट्टा, तीखा भोजन, मसाले वाला खाना खाने से देर रात तक जागना, पानी कम पीना, चिंता, बहुत देर तक एक ही जगह बैठे रहने आदि से गैस बनने लगती हैं। इसके अलावा कुछ दाल और सब्जियां भी ऐसी होती हैं जो कि गैस बनाती हैं। वहीं ज़्यादा चाय पीने से भी गैस बनने लग जाती है। इससे पेट, पीठ, सीने, सर में दर्द कभी-कभी होने लग जाता है और भूख कम लगती है, खट्टी डकारें आती हैं, पेट में जलन होने लग जाती हैं। ये सभी समस्याएं भी हो जाती हैं। तो चलिए दोस्तों, आज मैं आपको इन सभी समस्याओं से राहत पाने के लिए एक बहुत ही बेहतरीन पाचन चूर्ण के बारे में बताने वाली हूँ, जिसे आप घर पर भी तैयार कर सकते हैं। इसकी जानकारी जानने से पहले सबसे पहले तो एक निवेदन उन लोगों से करना चाहूँगी जो आज पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं। कृपया सब्सक्राइब का बटन दबाकर हमारी सदस्यता को ज़रूर ले लें, ताकि आप हमसे जुड़े रहें, हमारे द्वारा दी गई जानकारी को रोज़ देख पाएँ और उनसे फ़ायदा भी उठा सकें। दोस्तों, इसके लिए आपको ज़रूरत होगी जीरा 120 ग्राम, सेंधा नमक 100 ग्राम, धनिया 80 ग्राम, काली मिर्च 40 ग्राम, सौंठ 40 ग्राम, छोटी इलायची 20 ग्राम, पीपर छोटी 20 ग्राम, नींबू सत्व 15 ग्राम और खांड वो भी देसी 160 ग्राम। ओके, अब मैं आपको बताती हूँ कि आपको इसको तैयार कैसे करना है। नींबू और खांड को छोड़कर बाकी की सभी सामग्रियों को पीसकर अच्छी तरह से इसका एक चूर्ण तैयार कर लीजिए। फिर उसमें नींबू को निचोड़ें और खांड को भी मिला दीजिए। इस मिश्रण को तीन घंटे के लिए एक कांच के बर्तन में रख दीजिए। दोस्तों, फिर इसका सेवन खाना खाने के बाद दो से पाँच ग्राम कीजिए।
इससे आपको पेट की गैस, एसिडिटी, अपच, इन सभी समस्याओं से बहुत ही जल्दी राहत मिल जाएगी। ये बहुत ही बेहतरीन पाचक चूर्ण है गैस और अपच को दूर करने के लिए। आप इसे घर पर ज़रूर से ज़रूर बनाकर देखिए, ज़रूर से ज़रूर ट्राई करके देखिए, इससे आपको फ़ायदा मिलेगा। तो दोस्तों, आपको हमारे द्वारा दी गई यह जानकारी कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और आपको आज की जानकारी अच्छी लगी हो तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। अपना कीमती समय देने के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।